भारत ने रूस में बने लंबी दूरी के S four hundred ट्रिम्फ़ एयर डिफेंस सिस्टम खरीदने की पूरी तैयारी कर ली है। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन इसी हफ़्ते भारत पहुँच रहे हैं। कहा जा रहा है कि पुतिन के इसी दौरे में दोनों देश इस सौदे की घोषणा कर सकते हैं। भारत का ये सौदा अमरीका से विवाद का कारण भी बन गया है। भारत और अमरीका के बीच हुए टू प्लस टू बैठक में रूस से इस सौदे की चर्चा केंद्र में रही थी। अमरीका नहीं चाहता है कि भारत रूस से ये रक्षा सौदा करे। कहा जा रहा है कि इस सौदे के कारण भारत पर अमरीका के आर्थिक प्रतिबंधों का खतरा मंडरा रहा है। इसके बावजूद भारत पाँच एस-400 खरीदने के आखिरी चरण में पहुँच चुका है। एस-400 को दुनिया का सबसे प्रभावी एयर डिफेंस सिस्टम माना जाता है। ये दुश्मनों के मिसाइल हमले को रोकने का काम करता है। कहा जा रहा है कि अगर भारत ने इस सौदे की घोषणा कर दी तो अमरीका के लिए ये बेहद निराशाजनक होगा। उधर रूसी समाचार एजेंसी स्पुतनिक का कहना है कि राष्ट्रपति पुतिन के भारत दौरे से पहले नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सुरक्षा पर बनी कैबिनेट कमेटी ने रूस से पाँच अरब डॉलर से ज़्यादा के पाँच S four hundred air defence system की खरीद को मंजूरी दे दी है। अमरीका ने 2016 में राष्ट्रपति चुनाव में कथित रूसी हस्तक्षेप को लेकर रूस के खिलाफ अगस्त 2017 में countering America's adversaries through sanctions act CAATSA कानून पास किया था। इस कानून को अमरीका ने रूसी सरकार को सजा देने के लिए पास किया था। CAATSA जनवरी 2018 से प्रभावी हो गया है। भारत चाहता है अमरीका रूस के साथ उसके संबंधों में इस कानून से उसे छूट दे। अमरीका का ये कानून उन देशों को रोकता है जो रूस के साथ हथियारों का सौदा करते हैं। अमरीका ने हाल ही में US National Defence Authorization Act NDAA pass किया था, जो ट्रंप प्रशासन को उन देशों को CAATSA के तहत छूट देने का प्रावधान देता है जिनका रूस से रक्षा संबंध बहुत पुराना है। NDAA के मुताबिक रक्षा सौदा डेढ़ करोड़ डॉलर से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। S four hundred Triumph NDAA के दायरे से बाहर का सौदा है। एक अनुमान के मुताबिक इस सौदे की कीमत साढ़े पाँच अरब डॉलर से भी ज़्यादा की है, जो कि अमरीकी सीमा से बहुत ज़्यादा है। 1960 के दशक से ही रूस भारत का सबसे बड़ा रक्षा आपूर्तिकर्ता रहा है। Stockholm International Peace Research Institute के अनुसार 2012 से 2016 के बीच भारत के कुल रक्षा आयात का अड़सठ फ़ीसदी रूस के साथ हुआ है। 6 सितंबर को नई दिल्ली में टू प्लस टू बैठक के बाद अमरीकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने पत्रकारों से कहा था कि इस बातचीत में अभी तक कोई सहमति नहीं बन पाई है। भारत सालों से लंबी दूरी की हवाई सुरक्षा क्षमता को मज़बूत करने के लिए एस-400 चाह रहा है। 2016 में भी रूस के साथ एस-400 खरीदने के लिए द्विपक्षीय वार्ता हुई थी। कहा जा रहा है कि जब 4 और 5 अक्टूबर को रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलेंगे तो इस सौदे पर हस्ताक्षर हो जाएँगे। ये बात भी कही जा रही है कि भारत इस सौदे पर अमरीकी प्रतिबंधों को आड़े नहीं आने देना चाहता है।
अभी तक ये साफ नहीं है कि भारत रूस से एस-400 कितनी संख्या में खरीदेगा। दी डिप्लोमेट मैगजीन के senior editor Franz Stephen Gady का कहना है, रूसी सेना में एक एस फोर दो बटालियन के बीच बंटा रहता है। ये विभाजन दो बैटरियों के जरिए होता है। एस-400 की एक बैटरी 12 ट्रांसपोर्टर इरेक्टर लॉन्चर्स से बनती है। कई बार चार और आठ से भी बनाई जाती है। सभी बैटरी में एक फायर कंट्रोल रेडार सिस्टम भी निहित होता है। इसके साथ ही एक अतिरिक्त रेडार सिस्टम होता है जो एक एक कमांड पोस्ट भी होता है। गैडी का कहना है एस-400 में मिसाइल दागने की क्षमता पहले से ढाई गुना ज्यादा तेज है। इसके साथ ही ये एक साथ 36 जगहों पर निशाना लगा सकता है। इसके अलावा इसमें stand off jammer aircraft, airborne warning और कंट्रोल सिस्टम एयरक्राफ्ट है। ये बैलिस्टिक और क्रूज दोनों मिसाइलों को बीच में ही नष्ट कर देगा। एस-400 रोड मोबाइल है और इसके बारे में कहा जाता है कि आदेश मिलते ही पाँच से दस मिनट के भीतर इसे तैनात किया जा सकता है। यही सारी खूबियां एस-400 को पश्चिम में बने उच्च स्तरीय डिफेंस सिस्टम जैसे terminal high altitude area defence system, THAAD और एम I am एक सौ चार से अलग बनाती है। इसमें वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम होता है जिसे नेवी के मोबाइल प्लेटफॉर्म से दागा जा सकता है। इसमें सिंगल स्टेज एस ए एम है जिसका अनुमानित रेंज 150 किलोमीटर है। कहा जा रहा है कि भारत को बिल्कुल आधुनिक एस-400 मिलेगा जिसमें उच्च स्तरीय एस ए एम और फोर्टी एन सिक्स ई हैं। मुख्य रूप से एस-400 में फोर्टी एन सिक्स ई एक मजबूत पक्ष है जो इसकी प्रतिष्ठा को और बढ़ाता है। एस-400 को बनाने वाली कंपनी एल्माज एंतिये ग्रुप का कहना है कि फोर्टी एन सिक्स ई का अधिकतम रेंज 400 किलोमीटर है और ये 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर अपने लक्ष्य को भेद सकता है। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं है कि रूस और भारत में अगर ये रक्षा सौदा फाइनल हो जाता है तो कब तक एस-400 भारत आ जाएगा। रक्षा विश्लेषकों का मानना है कि एस-400 के आने से भारतीय सेना की ताकत बढ़ेगी। Institute for Defence Studies and Analysis के लक्षण कुमार बेहरा इस रक्षा सौदे के बारे में कहते हैं, रूस चीन को एस-400 ट्रिम्फ पहले ही दे चुका है। इसके बाद से भारत रूस के साथ इस रक्षा सौदे को अंजाम तक पहुंचाने में लग गया था। ये बहुत खास रक्षा सौदा है और मुझे लगता है कि भारत इसे हासिल करने में अमरीका के सामने नहीं झुकेगा। रक्षा विशेषज्ञ राहुल बेदी का कहना है कि भारतीय सेना के लिए ये बहुत ही अहम समझौता है। वो कहते हैं, भारत को अगर एस-400 हासिल करना है तो अमरीका को नाराज करना ही होगा। चीन ने भी रूस से एस-400 खरीदा तो अमरीका ने प्रतिबंध लगा दिया। भारत को अमरीका इस मामले में राहत देगा ऐसा नहीं लगता। चीन पर अमरीका ने प्रतिबंध लगाया तो उस पर बहुत असर नहीं पड़ा, लेकिन भारत बुरी तरह प्रभावित होगा। भारतीय सेना के पास एस-400 आने के बाद क्या पाकिस्तान की चिंता बढ़ जाएगी? इस सवाल के जवाब में राहुल बेदी कहते हैं, पाकिस्तान के लिए ये बहुत ही चिंताजनक स्थिति है। एस-400 आने के बाद भारत पाकिस्तान पर और भारी पड़ जाएगा। दरअसल भारत ने अमरीका से हथियारों की खरीद शुरू की तो पाकिस्तान और रूस के बीच रक्षा संबंध बढ़ने लगे थे। ऐसे में भारत को डर था कि कहीं पाकिस्तान को रूस एस-400 न दे दे।
भारत ने रूस के साथ इस सौदे में ये शर्त भी रखी है कि वो पाकिस्तान को एस-400 नहीं देगा। राहुल बेदी कहते हैं, पाकिस्तान को अगर रूस एस-400 नहीं देता तो उसे इसका कोई विकल्प भी नहीं मिलेगा। मुझे नहीं लगता कि यूरोप या अमेरिका इसके जवाब में कोई एयर डिफेंस सिस्टम देगा। हालांकि पाकिस्तान के पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि वो इसे खरीद पाएगा। भारत और रूस पर अमेरिका का दबाव अब बहुत काम नहीं करेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों देशों ने पिछले दो तीन महीनों में रुपए और रूबल में कारोबार करना शुरू कर दिया है। ऐसा भारत सोवियत संघ से 1960 के दशक में भी करता था। इस सौदे के लिए सितंबर महीने में चार करोड़ डॉलर दिए जा चुके हैं। रूस के साथ इस सौदे में टेक्नोलॉजी ट्रांसफर यानी तीस फीसदी ऑफसेट पार्टनर जैसी बात नहीं है। राहुल बेदी कहते हैं, रूस ने इस पर कहा था कि अगर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर जैसी बात आएगी तो डिलीवरी में देरी होगी और कीमत बढ़ जाएगी। बेदी मानते हैं कि एस-400 बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम है और इससे बेहतर दुनिया में अभी कोई एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है। रूस की सरकारी न्यूज एजेंसी स्पुतनिक ने अपनी एक रिपोर्ट में लिखा है कि ऐसी कई वजहें हैं जो अमेरिका को भारत और रूस के इस रक्षा सौदे को रोकने पर मजबूर कर रहा है। स्पुतनिक ने रक्षा विश्लेषकों से बातचीत के बाद अपनी रिपोर्ट में लिखा है, अमेरिका को लगता है कि अगर भारत S four hundred air defence system को हासिल कर लेगा तो उसके सहयोगी देश कतर, सऊदी और तुर्की भी रूस से इसके लिए संपर्क करेंगे और उसका हथियार कारोबार प्रभावित होगा। स्पुतनिक की रिपोर्ट में कहा गया है, भारत के एस-400 हासिल करने से पाकिस्तान और चीन की ताकत प्रभावित होगी। इससे भारत पाकिस्तान की हवाई पहुंच और खासकर लड़ाकू विमान, क्रूज मिसाइल और ड्रोन्स के खतरे को नाकाम कर देगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसका ट्रैकिंग रेंज 600 किलोमीटर है और 400 किलोमीटर तक मार गिराने की क्षमता है। केवल तीन एस-400 में ही पाकिस्तान की सभी सीमाओं की निगरानी की जा सकती है।